तो अभी तो बिहार में बैन हो गया है सराब पर पीते हैं इसके बाउजूद की सरकार जो है सराब पर बैन लगा चुकि इसके बाउजूद भी सराब यहां धरले से भिक रहा है पटना के गाउं में बहुत बड़ी बात आप बोल रहे हैं, सरकार दावा कर रहे हैं कि पूरी तरह से बैन है और हम सफल हैं, बहुत बड़ी बात आप बोल रहे हैं, सरकार बहार में सराब प्रतिबंधित कर चुकें इसके बाधुद भी कैसे आपके गाउं में पतना के गाउं में वो भी कैसे सराब बिक रहे है धरले से? मतलब सरकार जो है रिसुवत लेती है करने जाता है तो सरकार का ये दावा जो है आपकी नजर में बिलकुल गलत है कि बिहार में पूरी तरह से सराब जो आप आपका जो गाउं है वो तो बिलकुल पटना सहर के पास है अच्छा ये बताईए बिहार सरकार का ये फैसला की सराब पे पूरी तरह प्रतिबंदित कर दिया जाएगा बिहार में इससे आपका खुस है या बहुत खुस है बहुत खुस है लेकिन अब बधाई दे रही है लेकिन वो जो भी सराब प्रतिबंदित है वो जो है धरातल पे लागू नहीं हो पा रहा है मतलब आप एक तरफ कह रहे हैं कि सरकार सराब जो पूरी तरह से बिहार में प्रतिबंदित कर चुकी है लेकिन आपके गाउं में जो पटना से सटा हुआ है धरले से सराब भी कर रहा है तो इसके बारे में क्या कहेंगी तो इसका मतलब कि सरकार दिखार जो है दिखाने के लिए तो पूरी तरह से प्रतिबंधित कर चुके लेकिन धरातल पर प्रतिबंधित नहीं है